अब बड़ा सवाल है, देखते हैं ये वीक कैसे पैन आउट होता है। लेकिन लाइए जरा इस हफ्ते के इंपॉर्टेंट चीजें। बस सबसे important last to last week सबसे इंपॉर्टेंट क्या था? हमारे आरबीआई की इंटरेस्ट रेट पे आउटकम या एमपीसी का आउटकम। लास्ट वीक सबसे इंपॉर्टेंट क्या था? यूएस फेड का आउटकम आया था वेडनेसडे रात को। और इस वीक का सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट कौन सा है? कल बैंक ऑफ जापान का इंटरेस्ट रेट डिसीजन सामने आना है। तो देखते हैं क्या समीकरण बदलते हैं। हालांकि अब तक तो दुनिया का सबसे डविश बैंक वही है। कल किस तरह की कमेंट्री या कल क्या स्टेप उठाता है वो बैंक ऑफ जापान, वो इंपॉर्टेंट। इसके अलावा अब कहने के लिए वो थर्सडे को यूएस के क्यू थ्री जीडीपी वो फाइनल नंबर आ जाएगा। फ्राइडे को हमारी जो एमपीसी हुई थी तीन दिवसीय, उसके मिनट सामने आएंगे, उसका ब्यौरा सामने आएगा। और हां, इस हफ्ते प्राइमरी मार्केट्स गजब का तूल पकड़ेगा। भाई पहले तो जो सब आईपीओ पिछले हफ्ते बंद हुए या फिर आज जो बंद हो रहा है, सबको टी प्लस थ्री नियमों के मुताबिक इसी हफ्ते लिस्ट होने आना है। और खूब सारे आईपीओ खुलने जा रहे हैं, जिनमें से तीन तो आज ही के दिन खुलेंगे। उन सब पे आगे आऊंगा, डिटेल में चर्चा करूंगा। पहले लेकिन गिफ्ट निफ्टी के संकेत, और गिफ्ट निफ्टी कह रहा है थोड़ा सा मामला अटका अटका सा, इसलिए वो भड़के हुए बुल्स पे सवाल उठाया था मैंने। खैर 80 पॉइंट के दबाव के साथ खुलेंगे, एक तिहाई फीसदी का दबाव है। बहुत अच्छी हमने मोमेंटम एंजॉय करें, हो सकता है कंसोलिडेशन का मूड बनाए, पर वो देखते हैं डेटा पॉइंट्स कैसे हैं और वीक कैसे प्रोग्रेस करता है। फालतू कंक्लूजन पे जंप करने का नहीं। खैर जैसा हमारा मूड है, एशिया डायरेक्टर साहब ने स्क्रीन पर रख दिया है, ऐसे ही मिला जुला कामकाज, थोड़ा सा पस्त कामकाज, थोड़े से लाल मार्क के निशान में एशिया नजर आएगा। Hang सेंग और शंघाई तो खैर थोड़ा सा आ, अलग चाल, लेकिन फिलहाल फ्लैट नोट पे वो भी ट्रेड करते हुए। ये है ओवर द वीकेंड संकेत यूएस से, और यूएस में भी ऐसे ही हुआ है, मिला जुला कामकाज था, हल्के बहुत हरे निशान में या फिर फ्लैट यूएस के तीनों बेंचमार्क नजर आए। और आज सुबह के फ्यूचर्स भी लार्जली फ्लैट कामकाज करते हुए। ऐसे में ग्लोबली मूड बॉल है कैसा, इंडिकेशंस कैसे है हमारे लिए? हमने बहुत बढ़िया फेड के फैसले को अब डाइजेस्ट कर लिया है, तो उसके बाद के समीकरण इंपॉर्टेंट। नीरज जी बगल में बैठे।